लीची खाने के इतने सारे फायदे जानकर आप हैरान हो जाएंगे। गर्मियों में लीची के खाने से शरीर को कई स्वास्थ्य समस्याओं से बचाया जा सकता है। लीची को पानी का एक अच्छा सोर्स माना जाता है। Hello friends, welcome back to unique Tadka. आज मैं शेयर कर रही हूँ आपके साथ लीची खाने के पंद्रह बड़े फ़ायदों के बारे में। वीडियो के लास्ट में हम बात करेंगे इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट यानी नुकसान के बारे में, इसमें कौन-कौन से पोषक तत्व पाए जाते हैं इसके बारे में भी हम बात करेंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो को लास्ट तक ज़रूर फॉलो करें जिससे कि आपको पूरी जानकारी मिल सके। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Subscribe for more videos, bell icon को भी ज़रूर प्रेस करें। लीची गर्मियों के खास फलों में से एक है। गर्मियों में लीची के खाने से शरीर को कई समस्याओं से बचाया जा सकता है। लीची को पानी का एक बहुत अच्छा सोर्स माना जाता है। लीची में vitamin C, vitamin B six, niacin, riboflavin, folate, तांबा, पोटेशियम, फास्फोरस, मैग्नीशियम और मैंगनीज जैसे कई खनिज पाए जाते हैं जो हमारे शरीर और पेट को ठंडक देते हैं। लीची में पाए जाने वाले पोषक तत्व इम्यूनिटी को मजबूत बनाने में मददगार माने जाते हैं। इतना ही नहीं, लीची को पाचन के लिए भी काफ़ी अच्छा माना जाता है। फ्रेंड, चलिए आइए अब बात कर लेते हैं लीची खाने के पंद्रह बड़े फायदों के बारे में। नंबर वन, एंटी कैंसर गुण। लीची का सेवन ब्रेस्ट कैंसर के बचाव में मदद कर सकता है। एनसीबीआई के एक शोध के अनुसार लीची ही नहीं बल्कि इसके छिलके और बीज में भी एंटी कैंसर प्रभाव मौजूद होते हैं, जो कैंसर सेल्स को पनपने से रोकने में काफ़ी हद तक मदद, मददगार साबित हो सकते हैं। लीची का seven breast cancer, liver cancer या ट्यूमर के जोखिम को कम कर सकता है। नंबर टू, हृदय स्वास्थ्य के लिए लीची खाने के फायदे हृदय स्वास्थ्य के लिए भी देखे जा सकते हैं। लीची में क्वेरसेटिन नामक बायोएक्टिव कंपाउंड मौजूद होता है, जो कार्डियोवास्कुलर हेल्थ यानी हृदय को स्वस्थ रखने और ब्लड प्रेशर को संतुलित रखने में मददगार साबित हो सकता है। नंबर थ्री, पाचन में सुधार। पाचन संबंधी समस्याओं के लिए भी लीची के फायदे देखे जा सकते हैं। एनसीबीआई के एक शोध के अनुसार लीची पाचन में सुधार कर सकती है। दरअसल लीची में कई तरह के बायोएक्टिव कंपाउंड होते हैं, जैसे फ्लेवोनाइड्स, स्टेरोल्स, ट्राइटरपेन्स, फेनोलिक आदि मौजूद होते हैं, जो सेहत के लिए काफ़ी उपयोगी साबित हो सकते हैं। नंबर फोर, मोतियाबिंद से बचाव। लीची फ्रूट के फायदे में मोतियाबिंद के लक्षणों को कम करना भी शामिल है। बता दें कि मोतियाबिंद बढ़ती उम्र में होने वाली आंखों से जुड़ी एक समस्या है, जिसमें देखने की शक्ति कमज़ोर हो पड़ जाती है। इस समस्या से बचाव के लिए भी लीची खाना फायदेमंद हो सकता है। शोध के अनुसार लीची मोतियाबिंद से बचाव करने में सहायक साबित हो सकती है, क्योंकि लीची में विटामिन सी मौजूद होता है।
फाइव, इन्फ्लुएंजा वायरस से बचाव। इन्फ्लुएंजा एक प्रकार का वायरल संक्रमण होता है जो खासकर श्वसन मार्ग को नुकसान पहुंचाता है। इससे बचाव के लिए लीची खाने के फायदे हो सकते हैं। लीची में ओलिगोनॉल मौजूद होता है जो एक प्रकार का पॉलीफेनॉल है। ये ओलिगोनॉल इन्फ्लुएंजा की रोकथाम के लिए प्रभावी माना जाता है। नंबर सिक्स, वजन नियंत्रण के लिए लीची को मोटापे की समस्या का हल निकालने में काफ़ी लाभकारी माना जा सकता है। ऐसा इसलिए क्योंकि लीची एक अर्क एंटी ओबेसिटी यानी मोटापा कम करने के लिए गुण प्रदर्शित कर सकता है। इसके अलावा वजन नियंत्रण के लिए लीची के बीज के फायदे भी देखे जा सकते हैं। नंबर सेवन, ब्लड सर्कुलेशन के लिए लीची का सेवन ब्लड सर्कुलेशन के लिए भी लाभकारी साबित हो सकता है। एनसीबीआई की एक वेबसाइट पर मुताबिक शोध के अनुसार लीची ब्लड सर्कुलेशन में सुधार ला सकता है। नंबर एट, एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रभाव। सूजन संबंधी समस्याओं से राहत पाने के लिए भी लीची का उपयोग करना फायदेमंद हो सकता है। इस बारे में एक शोध से जानकारी मिलती है कि लीची का अर्क फेनोनॉल से समृद्ध होता है, जो एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रभाव यानी सूजन को कम करने वाला प्रदर्शित करने के साथ साथ हेपाप्रोटेक्टिव लीवर की रक्षा करने वाला प्रभाव माना जा सकता है। नंबर नाइन, ऊर्जा के लिए लीची फ्रूट के फायदे एनर्जी को बूस्ट करने के लिए भी देखे जा सकते हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि लीची का फल ऊर्जा से भरपूर होता है। 100 ग्राम लीची के गूदे में 270 किलो जूल ऊर्जा होती है। शरीर में जाने के बाद कैलोरी ऊर्जा में परिवर्तित हो जाती है, जिससे शरीर में एनर्जी का प्रभाव बढ़ जाता है। नंबर टेन, इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए शरीर को बीमारियों से दूर रखने के लिए रोग प्रतिरोधक क्षमता यानी इम्यूनिटी सिस्टम का मजबूत होना बहुत ज़रूरी है। लीची का सेवन इसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकता है क्योंकि लीची रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ावा दे सकती है। एक शोध के अनुसार लीची में मौजूद बायोएक्टिव कंपाउंड सेपोनिन को जिम्मेदार माना जा सकता है, जो एक इम्यूनिटी बूस्टर की तरह काम करता है। नंबर इलेवन, रक्तचाप को नियंत्रण करने के लिए लीची खाने के फायदे में उच्च रक्तचाप की समस्या से बचाव करना भी शामिल है। जैसा कि हमने पहले भी बताया है कि लीची में कई तरह के फ्लेवोनाइड्स, फिनोलिक कंपाउंड मौजूद होते हैं जो स्वास्थ्य के लिए लाभकारी माने जाते हैं। ये सभी कंपाउंड रक्तचाप को नियंत्रित करने और संतुलित रक्तचाप को बढ़ावा देने के लिए जाने जाते हैं। नंबर ट्वेल्व, मजबूत हड्डियों के लिए अगर हड्डियां कमज़ोर हों तो ऑस्टियोपोरोसिस जैसी समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। बता दें कि ऑस्टियोपोरोसिस एक समस्या है, एक ऐसी बीमारी है जिसमें हड्डियां कमज़ोर हो जाती हैं और टूटने लगती हैं। इस समस्या से बचाव के लिए हड्डियों को मजबूत रहना बहुत ज़रूरी है। इसमें लीची खाने के फ़ायदे भी देखे जा सकते हैं। लीची हड्डियों को मजबूत बनाने में सहायक साबित हो सकती है।
थर्टीन, एनीमिया से बचाव के लिए जब शरीर में आयरन की कमी हो जाती है और हीमोग्लोबिन यानी लाल रक्त कोशिकाओं में मौजूद आयरन युक्त प्रोटीन का स्तर सामान्य से नीचे चला जाता है तो वह एनीमिया की समस्या कहलाता है। लीची का सेवन इससे बचाव में काफ़ी हद तक मददगार साबित हो सकता है। फोर्टीन, सनबर्न से राहत। अधिक समय तक सूरज की हानिकारक किरणों के संपर्क में आने के कारण त्वचा लाल हो जाती है, जिसे सनबर्न के नाम से जाना जाता है। इससे राहत पाने के लिए लीची के फायदे देखे जा सकते हैं। लीची सनबर्न को कम कर सकता है। नंबर फिफ्टीन, बालों के लिए। रूखे और बेजान बाल किसी के भी व्यक्तित्व के निखार को कम कर सकते हैं, इसलिए ज़रूरी है कि सही तरीके से बालों का ध्यान रखा जाए। वहीं लीची के फायदे बालों की देखभाल करने के लिए भी देखे जा सकते हैं। इससे संबंधित एक रिसर्च के अनुसार लीची बालों के विकास को बढ़ावा देने, उसे चमकदार बनाने में साबित हो सकती है। अब बात कर लेते हैं लीची खाने के कुछ साइड इफ़ेक्ट यानी नुकसान के बारे में। अगर इसका अत्यधिक मात्रा में सेवन करें तो इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट यानी नुकसान भी आपको देखने को मिल सकते हैं। लीची का अधिक सेवन ब्लड शुगर के स्तर को कम कर सकता है। डायबिटीज़ के मरीज जो ब्लड शुगर कम करने की दवा का सेवन कर रहे हैं वो लीची मात्रा का ध्यान रखें और डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही लीची का सेवन करें। कुछ दवाइयों जैसे दर्द से राहत दिलाने वाली दवा या खून पतला करने वाली दवा आदि के साथ लीची का सेवन करने से रक्तस्राव का खतरा बढ़ सकता है। लीची के सेवन से एलर्जी जैसे त्वचा पर चकत्ते होना, होठों में सूजन, सांस फूलने की समस्या हो सकती है। लीची एक गर्म फल है, ऐसे में इसके अधिक सेवन से कुछ समस्या जैसे मुंह का सूखना, स्वाद का कड़वा होना, गले में सूजन, खराश, होठों पर फोड़ा आदि, जीभ के पीला होना और बुखार की समस्या हो सकती है। आई होप लीची से जुड़ी ये जानकारी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Subscribe for more videos and bell icon को भी ज़रूर प्रेस करें। कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं आपको ये वीडियो कैसी लगी। Thanks for full watch and bye bye and take care all of you.